हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश सर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC CHSL परीक्षा 2023 आगे की शिफ्टों में पूछे जाने वाले संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, ये वीडियो हमारा आपके एग्जाम में पूछे जा रहे क्वेश्चंस के टॉपिक व क्वेश्चंस के लेवल पर आधारित एक महत्वपूर्ण वीडियो है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि आप लोग भी अपने एग्जाम में अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस कर सकें। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन संभावित महत्वपूर्ण प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध है। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों, बलवंत राय मेहता समिति का संबंध है पंचायती राज व्यवस्था से। बार बार पूछा गया, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा महाराष्ट्र। लोनार झील महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। नेक्स्ट, यक्षगान लोक नृत्य का संबंध किस राज्य से है? तो कर्नाटक से है। यक्षगान कर्नाटक से है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से है। बिहू असम से है। कथक उत्तर भारत से है। लावड़ी महाराष्ट्र से है। उसके अलावा दोस्तों, गिद्धा व भांगड़ा पंजाब से है। डांडिया व गरबा गुजरात से है। भरतनाट्यम तमिलनाडु से है। मोहिनीअट्टम, कथकली और ओणम ये केरल से है। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे तो यहाँ से आपके क्वेश्चंस मिस नहीं होंगे। नेक्स्ट, प्रसिद्ध गोमतेश्वर की मूर्ति कहाँ पर स्थित है? तो श्रवणबेलगोला में स्थित है, जो कि कर्नाटक राज्य में पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा 22 अप्रैल को। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट, जनरल साइंस का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में। बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट चलेंगे हम लोग, अगला क्वेश्चन है दोस्तों, चमोली देवी पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा पत्रकारिता के क्षेत्र में। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे बदरुद्दीन तैयब जी। नेक्स्ट, आईने अकबरी किसके द्वारा लिखी गई? अबुल फजल के द्वारा। नेक्स्ट, खालसा पंथ के संस्थापक थे तो कौन थे? गुरु गोविंद सिंह। नेक्स्ट, सांख्य दर्शन का संस्थापक किससे माना जाता है? तो कपिल को माना जाता है। दोस्तों, सांख्य दर्शन, योग दर्शन और न्याय दर्शन, ये तीनों बार बार पूछे जाते हैं। इनके क्रम से हैं, सांख्य के कपिल हैं, योग के पतंजलि हैं, वहीं पर दोस्तों न्याय दर्शन के महर्षि गौतम हैं। इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैरी कॉम का संबंध किस खेल से है? तो मुक्केबाजी से संबंधित है। कौन? मैरी कॉम, आप लोग जानते होंगे। नेक्स्ट, कल्याणी अम्मा का संबंध किस नृत्य से है? तो मोहिनीअट्टम से। और मोहिनीअट्टम कहाँ का है? केरल का है। नेक्स्ट, भारत का सबसे दक्षिणी पॉइंट कौन सा है? तो इंदिरा पॉइंट है। अब उत्तरी कौन सा होगा? इंदिरा कॉल होगा। ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ऑपरेशन फ्लड का कार्यक्रम कब चलाया गया? तो ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम कब चलाया गया था? 1970 में। ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम संबंधित है ऐसा भी पूछा था, तो किससे? दुग्ध उत्पादन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो मनाया जाता है 15 मार्च को। नेक्स्ट, किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है? तो कौन सा है? लाल रंग का है। नेक्स्ट, संविधान में शिक्षा को किस सूची में रखा गया? तो सात समवर्ती सूची में रखा गया है। थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। भारतीय संविधान की अनुसूची सात में शक्तियों के बंटवारे के संबंध में बात की गई है, जहाँ पे संघ सूची, राज्य सूची व समवर्ती सूचियों का वर्णन है। संघ सूची में कानून बनाने का अधिकार भारतीय संसद को है, राज्य सूची के विषय पर कानून बनाने का अधिकार राज्य के विधानमंडल को है, समवर्ती सूची में कानून बनाने का अधिकार केंद्र की संसद व राज्य विधानमंडल दोनों को है। लेकिन अगर किसी भी विषय पर दोनों के मध्य विवाद उत्पन्न होता है तो केंद्र की संसद यानी कि भारतीय संसद द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। अब यहाँ पूछा गया दोस्तों, शिक्षा को किस सूची में रखा गया? तो समवर्ती सूची में रखा गया, यानी यहाँ पर दोनों कानून बना सकते हैं, दोनों के मध्य विवाद होगा तो केंद्र की संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा। अगला क्वेश्चन, हीनयान एवं महायान किस धर्म से संबंधित है? तो ये बौद्ध धर्म से हैं। अब जैन धर्म का क्या होता है? श्वेतांबर और दिगंबर। नेक्स्ट, वर्तमान में संविधान की आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाओं की संख्या तो टोटल कितनी है? बाईस है। और ये किस सूची में आती है? आठवीं, सातवीं और आठवीं दोनों हम लोग यहाँ पे क्लियर कर चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, डिप्थीरिया बीमारी शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? तो ये गला को करता है। किसे? गला को। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग यानी कि UPSC, union public service commission के अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो आंसर होगा दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट, कांग्रेस के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? मल्लिकार्जुन खड़गे। करंट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग जानते हैं कि हाल ही में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ है, मल्लिकार्जुन खड़गे अध्यक्ष चुने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग दान किया जाता है? तो कॉर्निया का किया जाता है। किसका? कॉर्निया का। नेक्स्ट, राज्य में आपातकाल कौन लगा सकता है? तो राष्ट्रपति। पूछा भी जा चुका है आपके एग्जाम में दोस्तों। नेक्स्ट, फुटबॉल के एक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो टोटल ग्यारह खिलाड़ी होते हैं। खेल जगत से पूरी तरह से प्रिपेयर रहने का प्रयास करिए दोस्तों। इटिक को लेकर वह करंट के क्वेश्चन दोस्तों, आप लोग जो हाल ही में हुए हैं, कौन सी टीम किस खेल को जीते हैं, चाहे ओलंपिक हो, राष्ट्रमंडल हो। उसके बाद दोस्तों कौन सा कप या दोस्तों कौन सा खेल किससे संबंधित है, कौन सा कप किस खेल से संबंधित है, कौन से व्यक्ति किस खेल से संबंधित है, वह आने वाले खेल की मेज़बानी कौन करेगा, ऐसे क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? आंसर होगा लुई पाश्चर ने। नेक्स्ट, केंद्रीय मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो लोकसभा। और यह दोस्तों संसद का निम्न सदन है, जो कि जिसके सदस्यों का कार्यकाल दोस्तों पाँच वर्ष होता है, लेकिन इसे कभी भी राष्ट्रपति के द्वारा भंग किया जा सकता है। यह एक अस्थायी सदन है। इनका दोस्तों इनके सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष, राज्यसभा की बात करें तो तीस वर्ष, जो कि एक अस्थायी सदन है, और उनके प्रत्येक सदस्यों का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। आप लोग इतना ध्यान रखेंगे। यहाँ से राष्ट्रपति और राज्यपाल की बात करें तो मिनिमम पैंतीस वर्ष, कितना? पैंतीस वर्ष। आगे चलेंगे। टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? तो जे एल बेयर्ड ने किया था, यानी कि जॉन लोगी बेयर्ड ने। आगे चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कुटियाट्टम नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो ये है दोस्तों केरल से। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट, पेंसिल बनाने में प्रयुक्त कार्बन है तो क्या है? ग्रेफाइट है। नेक्स्ट, सहायक संधि किस गवर्नर जनरल के समय में हुई थी? तो लॉर्ड वेलेजली के काल में हुई थी। नेक्स्ट, अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक तो चाणक्य हैं, कहीं कहीं कौटिल्य भी विकल्प में दिया जाता है, और इनके तीन नाम हैं, चाणक्य, कौटिल्य और विष्णुगुप्त। आगे चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। कहाँ पे? महाराष्ट्र में। नेक्स्ट, सातवीं अनुसूची किससे संबंधित है? अधिकारों के बंटवारे से, हम लोग इस पर बात भी कर चुके हैं। नेक्स्ट, रक्त का शुद्धिकरण यानी कि फिल्टर कहाँ होता है? तो ये किडनी में होता है। नेक्स्ट, गोल्डन फाइबर के नाम से जाना जाता है तो जूट को। नेक्स्ट, कथकली नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो केरल से है। हम लोग इस पर भी बात कर चुके हैं। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं तो कौन? नॉर्मन बोरलाग। अब यहीं पर भारत की बात करें तो कौन माने जाते हैं? M S Swaminathan. Next, 2022 में केरल के मुख्यमंत्री कौन है? तो पिनाराई विजयन है। करंट का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट, हीमोग्लोबिन का कार्य है तो ऑक्सीजन ले जाना या ऑक्सीजन का परिवहन करना। नेक्स्ट, फल पकाने वाला हार्मोन है तो कौन सा है? एथिलीन है। बार बार पूछा गया, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, संविधान की किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख है? तो आठवीं में है। सातवीं आठवीं का हम लोग रिवीजन भी कर चुके हैं। नेक्स्ट, भारत में हरित क्रांति की शुरुआत किस दशक में हुई? दशक पूछा जा रहा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे। तो साठ के दशक, सत्तर के दशक, अस्सी के दशक, तो किस दशक में हुई थी? साठ के। तो दोस्तों साठ के दशक में, उन्नीस सौ साठ यहाँ पे हम लोग लिख दिए हैं ताकि पूरी तरह से दोस्तों ये क्लियर हो सके। नेक्स्ट, सातवीं पंचवर्षीय योजना की समयावधि थी तो उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ नब्बे। दोस्तों कौन सी पंचवर्षीय योजना की समयावधि भी पूछी जाती है, लक्ष्य, प्राप्तियाँ कितनी हुई, कौन से मॉडल पे दोस्तों बनाया गया, ये सारे क्वेश्चन दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। कई तरह से घुमा के क्वेश्चन पंचवर्षीय योजनाओं से पूछे जाते हैं। टोटल कितनी है ये लोग, ये आप लोग ध्यान रखिए। कौन सी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पे थी, लक्ष्य कितना रखा गया था, प्राप्तियाँ कितनी हुई थी, ये सारे क्वेश्चंस। नेक्स्ट, विद्युत धारा को किसमें मापा जाता है? तो एमीटर में मापा जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत के दूसरे सीडीएस कौन बने हैं? तो अनिल चौहान। आगे चलेंगे हम लोग।
अगला क्वेश्चन है दोस्तों, योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो 15 मार्च 1950 को हुई थी। योजना आयोग का दोस्तों संविधान में कहीं पर भी कोई वर्णन नहीं है। केंद्रीय मंत्रिमंडल के एक प्रस्ताव के द्वारा इसे बनाया गया था। जैसे बजट शब्द का भारतीय संविधान में कहीं पर कोई वर्णन नहीं है। वार्षिक वित्तीय विवरण के नाम से इसे जाना जाता है। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। अगला है क्वेश्चन, मिल्खा सिंह ने मेडल किस खेल में जीता? खेल का नाम बताना यहाँ पे, तो राष्ट्रमंडल खेल है। नेक्स्ट, मोहिनीअट्टम में कुल कितने स्टेप होते हैं? दोस्तों अंदर से क्वेश्चन देखिए, ऐसे घुमा घुमा के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं दोस्तों उनके घुमा घुमा के उनके दोस्तों डीपली क्वेश्चन वहाँ से रन कराए जाते हैं। क्वेश्चन मोहिनीअट्टम कहाँ का है? ये केरल का है। में कुल कितने स्टेप होते हैं? तो चौबीस स्टेप होते हैं। नेक्स्ट, ओजोन परत कहाँ स्थित है? तो समताप मंडल में। इसे नापने की इकाई कौन सी है दोस्तों? डॉब्सन, ये भी आप लोग ध्यान रखिए। नेक्स्ट, मनुष्य का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो एक सौ बीस बटे अस्सी, आप लोग जानते हैं एक सौ बीस से अस्सी। नेक्स्ट, गरीबी उन्मूलन किस पंचवर्षीय योजना में आया था? तो ये पांचवी पंचवर्षीय योजना में आया था। क्या? गरीबी उन्मूलन। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है, भूकंपीय तरंगों को किस यंत्र से मापा जाता है? तो कौन सा है? सीस्मोग्राफ। एक पैमाना है क्या दोस्तों? रिक्टर स्केल, ये भी आप लोग ध्यान रखिए। नेक्स्ट, केरल का विशु त्योहार कौन सा? विशु त्योहार किस धर्म के लोग मनाते हैं? तो हिंदू धर्म के लोग मनाते हैं। नेक्स्ट, वर्तमान में झारखंड राज्य के मुख्यमंत्री कौन है? तो हेमंत सोरेन है। नेक्स्ट, ध्वनि तीव्रता की इकाई है तो क्या है? डेसिबल है। किसमें मापी जाती है? डेसिबल में। नेक्स्ट, पूना समझौता जो कि 1932 में होता, बार बार पूछा गया, वनडे एग्जाम का फेवरेट क्वेश्चन है, किनके मध्य में हुआ था? तो गांधी और अंबेडकर के मध्य में हुआ था समझौता। नेक्स्ट, लोकसभा के अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा के सदस्यों के द्वारा लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। नेक्स्ट, पंजाब के किस नृत्य में सिर्फ महिलाएं भाग लेती हैं? तो गिद्धा है। गिद्धा और भांगड़ा हम लोग दो बात कर चुके हैं, पंजाब का है। इसमें जो गिद्धा है उसमें सिर्फ महिलाएं भाग लेती हैं। नेक्स्ट, बैरन द्वीप कहाँ पर स्थित स्थित है? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। क्या? बैरन द्वीप। आगे चलेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक वाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है? एक वाट घंटा कितने जूल के बराबर होता है? तो छत्तीस सौ जूल के बराबर होता है। नेक्स्ट, हरिजन पत्रिका का संपादन किसने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो ये कहते हैं दोस्तों महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट, सरदार स्वर्ण सिंह समिति किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में बनी थी? तो इंदिरा गांधी। और दोस्तों इसके बारे में आप लोग जानते होंगे, सरदार स्वर्ण सिंह इन्हीं की संस्तुति के आधार पर दोस्तों मूल कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था। कब? बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। उस समय कितने थे? दस थे, लेकिन छियासवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा बढ़ा दिया गया, तो वर्तमान में टोटल कितने हैं? ग्यारह हैं। ये संविधान के कितने अनुच्छेद में, किसके, किस अनुच्छेद में आता है? इक्यावन ए में। और यह संविधान का भाग चार है, इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। आगे चलेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैन धर्म के चौबीसवें तथा अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी थे, आप लोग जानते होंगे। और इन्हें दोस्तों जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक भी कहा जाता है।
नेक्स्ट, क्रिकेट मैच के मैदान पर एक समय में कितने अंपायर होते हैं? तो दो अंपायर होते हैं। एक समय में कितने होते हैं? दो। नेक्स्ट, मनरेगा के तहत महिलाओं को कितना प्रतिशत काम आरक्षित है? तो एक बटा तीन प्रतिशत है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट चलेंगे दोस्तों हम लोग, अगला क्वेश्चन है, मौर्य शासक अशोक ने कलिंग पर कब आक्रमण किया था? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। कलिंग वजह कलिंग का विजय इनके किस शिलालेख में दोस्तों वर्णित है? तो तेरहवें में है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। इनका एक लोकप्रिय नाम भी है देवनाम प्रियदर्शी, और ये दोस्तों बाद में बौद्ध धर्म के अनुयायी हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मणिपुर के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? तो एन बीरेन सिंह। नेक्स्ट, ऋग्वैदिक आर्यों की भाषा क्या थी? तो संस्कृत थी। नेक्स्ट, अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम किसने पढ़ा? तो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। नेक्स्ट, पृथ्वी की अपनी कक्षा में गति है तो पश्चिम से पूर्व है, यानी कि anti clockwise. Next question, H T M L का पूर्ण नाम क्या है? तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और इस वीडियो का दोस्तों लास्ट क्वेश्चन, किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? तो गोदावरी है। और ये दोस्तों प्रायद्वीपीय भारत यानी कि दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी है। तो ये थे दोस्तों इस वीडियो के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न, जिसको हम लोगों ने यहाँ पे सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपकी कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियोस के साथ। Thanks for watching.